35 दिन के बाद भारत लौटते ही एयरपोर्ट से गिरफ्तार हो चुके हैं प्रज्वल रेवन्ना। JD(S) से निलंबित सांसद प्रज्वल रेवन्ना को आज गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्हें गिरफ्तार कर बेंगलुरु के CID ऑफिस लाया गया। खबर है कि SIT यौन शोषण के आरोपों का सामना कर रहे निलंबित JD(S) नेता प्रज्वल रेवन्ना को मेडिकल टेस्ट के लिए सरकारी अस्पताल ले जाएगी, जहां प्रज्वल रेवन्ना का मेडिकल टेस्ट करवाया जाएगा। प्रज्वल रेवन्ना को लाने से पहले CID कार्यालय के बाहर सुरक्षा कड़ी बताई गई। बता दें कि कर्नाटक के इस सेक्सुअल असॉल्ट केस के आरोपी प्रज्वल रेवन्ना को SIT ने बेंगलुरु के केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया। 26 अप्रैल को चुनाव हुए थे। हासन लोकसभा सीट पर दूसरे फेज का चुनाव 26 अप्रैल को हुआ, जहां प्रज्वल के खिलाफ अब तक बलात्कार के 3 मामले दर्ज हो चुके हैं। इस हफ्ते की शुरुआत में उन्होंने एक वीडियो मैसेज जारी कर कहा, वे 31 मई को जांच टीम के सामने पेश होंगे और जांच में सहयोग करेंगे। उन्होंने ये भी दावा किया कि उनके खिलाफ दर्ज मामले झूठे हैं। बता दें, प्रज्वल रेवन्ना की कथित तौर पर 3000 से ज्यादा वीडियोस वायरल हो गई थी। आरोप है कि उन्होंने महिला पुलिसकर्मी, घर में काम करने वाली महिला और अन्य महिलाओं का यौन शोषण किया। हालांकि रेवन्ना के खिलाफ फिलहाल 3 मामले दर्ज हुए हैं। आरोपों को झुटलाते हुए उनके पिता ने कहा कि अगर उन्होंने इतनी महिलाओं का यौन शोषण किया है तो कोई भी महिला सामने क्यों नहीं आई। खबर है कि karnataka police की स्पेशल इन्वेस्टिगेटिंग टीम को कर्नाटक के हासन से सांसद प्रज्वल रेवन्ना के जर्मनी से भारत आने की इंफॉर्मेशन मिलने के बाद ही ये एक्शन लिया गया। जानकारी मिलते ही SIT बेंगलुरु पुलिस और इमिग्रेशन अधिकारी शुक्रवार एयरपोर्ट पहुंचे और लैंड होते ही प्रज्वल रेवन्ना को अरेस्ट कर लिया गया है। बताया जा रहा है कि अब SIT viral video के संबंध में प्रज्वल रेवन्ना से पूछताछ करेगी। खैर, इस केस से जुड़े अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे। बाकी सभी खबरों के लिए भी आप जुड़े रहिए jansatta के साथ। शुक्रिया।